Audio Jungle. Audio Jungle.
खबर है जनपद सुल्तानपुर से। जिले के कुराबार थाना क्षेत्र लग्जरी बस में हुए रेप कांड में पीड़ित व उसकी मां ने दुराचार किया इनकार, कहा पुलिस ने जबरदस्ती दिलवाया बयान। पीड़ित ने वहीं घर वालों के रोकने के लिए बाद भी जबरदस्ती दर्ज किया मुकदमा। वरिष्ठ फौजदारी अधिवक्ता राजा प्रताप सिंह ने दिया बयान और वहां पर पीड़ित ने भी अपना बयान दिया। रिपोर्ट पंकज सिंह, सुल्तानपुर।
का काम कहा गया है बस के अंदर, उसकी पीड़िता हमारे सामने मौजूद है। देखिए उसका वक्तव्य सुने, क्या कहना चाहती है। हाँ बेटा, क्या हुआ था तुम्हारे साथ, कुछ क्या हुआ मामला पूरा बताओ यार, तेज बोलिए थोड़ा सा।
शिवपूजन सिंह से हम बात करते शिवपूजन सिंह से हम बात करते हैं और उनसे प्यार भी करते हैं और उनकी मतलब उनकी हमारी शादी भी होने वाली है, लेकिन हमारी उम्र कम होने के कारण अभी कानूनी तौर पे हमारी शादी नहीं हो सकती है।
जी।
और अट्ठाईस जून को उनकी मम्मी व दादी की तबीयत ख़राब थी और शिवपूजन सिंह की मम्मी और वह उनकी दादी की तबीयत ख़राब थी।
किसकी किसकी मम्मी की? जी।
हम उनके घर पे खाना बनाने गए थे। शाम को जब हम आ रहे थे वहाँ से लौट के, हम और हमारे बड़ी बहन और हमारा छोटा भाई जब आ रहे थे वहाँ से लौट के, चौराहे पे मतलब कूड़ेभार चौराहे पे चेकिंग लगी थी शाम को सात बजे, तो वहाँ पे हमें रोक के ज़बरदस्ती एक बस में बैठा लिया गया और बस में बैठा के लेके आए थाने।
हम्म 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 हम्म।
वहाँ पे
किसने था, किसने बस में बिठाया था आपको?
मतलब पुलिस वाले बैठाए थे
अच्छा अच्छा, उसके बाद क्या थाने ले आए?
जी, थाने लेके आए।
हम्म हम्म।
गलत गलत बयान मतलब कहने के लिए बोल रहे थे और मतलब सरकार से हमें गलत बयान पे मतलब पैसे दिलवाने के लिए भी बोल रहे थे और शिव पूजन व हरिमंगल के खिलाफ गलत काम करने का मतलब बयान भी देने के लिए बोल रहे थे और मतलब हमारे घर वाले से मिलने नहीं दिया जा रहा था और हमारे साथ मतलब कोई भी रेप व बलात्कार मतलब हमारे साथ कोई गलत काम नहीं हुआ है।
मतलब पुलिस द्वारा आपके खिलाफ जबरदस्ती बनाया गया है कि ये रेप का मामला है, कोई आपके साथ कुछ घटना नहीं हुई इस टाइप की?
नहीं, हमारे साथ कोई घटना नहीं हुई है।
अच्छा अच्छा। पीड़िता
हाँ, हमारी लड़की गई थी शिवपूजन के यहाँ खाना बनाने के लिए।
जी
उनकी मम्मी की तबीयत ख़राब थी, उनकी दादी की, तो खाना बनाने के लिए गई थी, तो उधर से ये लौट रही थी, हमारे से ही पूछ के गई थी, हम लोग सहमत थे।
जी। हम्म
उसकी शादी करने के लिए।
जी जी।
जब उसकी उस मतलब उधर से लौटी सात बजे, शाम को सात बजे उधर से लौट रही थी तो पुलिस वाले ने इनको पकड़ लिया। एक ये हमारी ये लड़की है, दो हमारे और बच्चे हैं, एक छोटा एक बड़ी लड़की है और एक हमारा छोटा बेटा है। उसको तीनों को पकड़ के तो को बस आ रही थी, बस में बैठा लिए। पुलिस वाले ने ज़बरदस्ती से बैठा के ले आके थाने पर इनसे झूठा बयान दिलवाए और हमारी लड़की डर की वजह से सारा सारा बयान हमारी लड़की से ले लिए। हमारी लड़की डर की वजह से धमक धम, धमकी बहुत दे रहे थे पुलिस।
राजा प्रताप सिंह जी हैं, जो उन्होंने एक जो है कि आरोपी की तरफ से जमानत भी डाली है। इनसे देखते हैं इनके इनके क्या कथन है। जी सर, बताएं।
देखिए, आज हमने इस मामले के अभियुक्त कुलदीप की जमानत प्रार्थना पत्र सक्षम न्यायालय में प्रस्तुत किया है और कुलदीप को ये कहा गया है कि उसने जो है इस अपराध में षड्यंत्र का काम किया और उसने देखभाल करने का काम किया कि कौन आ रहा है कौन जा रहा है उसको बताना है, जैसा कि प्रथम सूचना रिपोर्ट में बताया गया है। तो प्राइमा फेसी इस एफ I R में पीड़िता के घर का कोई वादी मुकदमा नहीं है, जबकि फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट में पुलिस ने स्वयं ये कहा है कि घर पे सूचना दी गई, घर पे पीड़िता की दादी मिली। तो न्याय संगत तो ज़्यादा ये रहता कि पीड़िता के घर वालों का बयान लिया जाता, एफ I R लिया जाता, परंतु स्थानीय पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए स्वयं वादी मुकदमा बन के इस प्रथम सूचना रिपोर्ट को पंजीकृत कराया और साक्षी भी कोई आम जनता का नहीं है, जबकि कस्बा कूरेभार में गिरफ्तारी दिखाई जा रही है।
आपके मुताबिक जो है घटना झूठी है और पुलिस ने झूठी एफ I R दर्ज किया है।
देखिए, हमारा कहना ये है कि अभी तो इन्वेस्टिगेशन अंडर प्रोसेस है, उस पर तो हम ये नहीं कह सकते कि घटना झूठी है, लेकिन ये है कि जो प्राइमा फेसी केस दिख रही है वो संदेहास्पद दिख रही है।
बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।